इम्रान खान की कुरसी पर संकट के बादल शाह महमूद कुरैशी बन सकते हैं पाकिस्तान के नए वजीर आजम पाकिस्तानी मीडिया इदारों में हलचल तेज खूपिया एजेंसी आईसाई के नए चीफ की न्युक्ति के मामले में इमरान खान और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद वाजवा के वीच तनाव जारी है बाजवा के मुहर के नव दिन बाद भी इमरान खान ने नए चीफ नदीम अंजुम के अपॉइंटमेंट लेटर पर सिगनेचर नहीं किये हैं अब पाकिस्तानी मीडिया के कुछ हलकों में ये दावा किया जा रहा है कि अगर इमरान ने आर्मी चीफ से जो राजमाईस बंद नहीं की तो बहुत चल्द पाकिस्तान को शाह महमूद कुरैशी के तोर पर नया प्रधान मंत्री मिल सकता है मज़े की बात ये है कि जब बिदेश मंत्री कुरैशी से मीडिया ने इस बारे में सवाल किया तो वे शायराना हो गए मीडिया ने सीधा सवाल पूछा कि क्या आप वजीर आजम बनने जा रहे हैं क्या आपने नई शेरवानी सिल वाली है जवाब में कुरेशी ने मुस्कुराते हुए कहा कि कुछ हसरत ऐसी होती है जो हसरते ही रह जाती है एक बार फिर जब उनसे साफ जवाब देने को कहा गया तो कुरेशी ने कहा कि कुछ ख्वाइश ऐसी होती है कि हर ख्वाइश पर दम निकले इस पर मीडिया ने फिर पूछा कि किया आप अब भी इमरान खान के साथ है तो इसका जवाब देने के बजाए कुरैशी तेज कदमों से चल दिये फिर एक पत्रकार ने पूछा हमने सुना है कि आपने नई शेरवानी सिलाली है कुरैशी ने पलट कर देखा मुस्कुराएं और फिर आगे चल पड़ें पाकिस्तान के सियासी हलकों में हमेशा से ये कहा जाता रहा है कि कुरैशी की तमन्ना प्रधान मंत्रे बनने की रही है पर एक बार यूसुफ रजा गिलानी तो दूसरी बार इमरान खान ने उनकी राह रोक ली खास बात है कि कुरैशी और फौज के बीच गहरे और अच्छे तालुकात है इमरान खान को तो पूरा विपक्ष इलेक्टेट के बजाए सिलेक्टेट प्राइम मनिश्र कहता है इमरान और आर्मी चीफ के रिष्टे काफी तलावपुन हो चुके हैं मना जा रहा है कि इमर पार्टियों से भी अच्छे रिष्टे हैं वासी फली जर्दारी और वेंजीर भुठो की पाकिस्तान पिपुल्स पार्टी में रह चुके हैं कोस दिन पहले पाकिस्तान की संसद में वेंजीर के बेटे बिलावाल भुठो ने कुरैशी पर तंज कस्ते हुए कहा था कि इम बनने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं